किया अश्रवगंदा को डाइनबोल के साथ as a estrogen blocker यूज किया जा सकता है बाइका question है पहले बाइस चीज को जानते हैं कि अश्रवगंदा का primary purpose किया ता उसके किसे लिए यूज किया जाता है सबसे पहला उसका sleep यूज करते हैं वो यूज किया जाता है हर libido के लिए sex drive के लिए टैसली नेवल को naturally boost करने के लिए क्योंकि एक हर्ब है आप सब को पता है दूसरी चीज होती है हमारा stress और anxiety को वो कम कर देता है तीसी चीज होती है कि हमारा immune system जो हता है उसको boost up कर देता है ठीक हो गया चोती चीज होती है हमारा जो sleep pattern होता है उसको improve कर देता है तो इस थोड़े जिन के benefits की वज़ा से उसको use किया जाता है normal life में but as a estrogen blocker इसको use नहीं किया जाता कुछ studies की गई थी इसके बारे में जिसमें ये result आया थे कि कुछ bodies के अंदर tessal cina को ने करिये करता है साथ में के करता है estrogen को भी बढ़ा देता है जब कि कुछ cases में क्या हुआ था जब कि इसको use करवाया गया तो estrogen कम हो गया और finally जो evidence आया वो यह आया था कि यह ना होता है estrogen को बढ़ाने में help करता है ना है estrogen को कम करने में help करता है हाँ जब आप इसको use करते हो तो कुछ body में आपकी body में testosterone level को जाहरी बात है आपकी वीडियो बढ़ाएगा तो उस case में estrogen भी कुछ में बढ़ जाता है और कुछ में क्या होता है testosterone बढ़ते साथ में estrogen कम हो जाता है तो यह प्रूवन नहीं है कि आप इसको as a estrogen blocker यूज करो या ना करो आप इसको यूज नहीं कर सकते है तो दूसरी जाती है dynabol की तो dynabol अफकोर्स आपका estrogen वो तो बढ़ाएगी ही बढ़ाएगी क्योंकि उसकी अरुम होती है जिसकी वज़ा से क्या होता है हमारी body के अंदर जो estrogen होता है वो dominance कर जाता है जिसकी वज़ा question था आपका क्या आप इसको as a estrogen blocker यूज कर सकते हो of course not हो सकते है आपको benefit दे हो सकते है नहीं दे but it's not like estrogen blocker estrogen blocker और बहुत से मार्केट में मिल जाते है क्लोमीड है उसके लाब अलेक्राजोल है उसके लाब आप ले सकते हो timoxif in Alva deck से है you can okay I hope you got your answer